नमस्कार, आदाब और NewsClick में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ है प्रबीर पुरकायस्था, जो हमारे साथ चर्चा करने वाले हैं golan heights के मुद्दे पर। हाल ही में डोनल्ड ट्रंप ने कहा है कि समय आ गया है इस बात को स्वीकारने का कि जो golan heights है वो वो असल में इज़राइल की ज़मीन का हिस्सा है, इज़राइल के क्षेत्र में आता है। पर इस बात से दुनिया के कई राज्य है वो असहमत है, क्योंकि golan heights असल में सीरिया की ज़मीन थी जिस पर इज़राइल ने कब्जा किया था। तो प्रबीर, आपसे पहला सवाल हम ये पूछेंगे कि ये golan heights क्यों महत्व का क्या महत्व है और अभी इस मुद्दे को क्यों उठाया जा रहा है?
महत्वपूर्ण इसीलिए है कि वो सन सैंसठ की जो लड़ाई हुई थी अरब कुछ देशों के साथ और इसराइल की, उसमें उन्होंने golan heights को ऑक्यूपाई कर लिया था, कैप्चर करके उसको ऑक्यूपेशन में रखा और अब तक, तब से अब तक वो इसराइल के कब्ज़े में है। पर अंतर्राष्ट्रीय कानून के मुताबिक यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की जो रेजोल्यूशन है कि इसराइल को जो ज़मीन उन्होंने सन सैंसठ की लड़ाई में कब्ज़ा किया है उसको वापस देना चाहिए। तो ये सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशन है, उसको सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन के तहत इसको ऑक्यूपाइड टेरिटरीज ही माना जाता है। इसीलिए अगर आज डोनाल्ड ट्रंप उसको इसराइल को गिफ्ट करना चाहते हैं तो वो सीरिया की ज़मीन गिफ्ट कर रहे हैं जो कि अंतर्राष्ट्रीय कानून के खिलाफ है। पहली बात तो है कि प्रेसिडेंट ट्रंप कौन हो, होते हैं इसको कहने के लिए कि ये इसराइल की ज़मीन है या नहीं है। तो अमेरिका के प्रेसिडेंट है, अमेरिका की ज़मीन तो है नहीं है। <clears throat> तो एक तो ये बात है। आपने दूसरा सवाल ये पूछा कि अब अभी क्यों, इतने साल हो गए हैं, अभी क्यों इस बात निकल के आई है। तो अमेरिका ट्रंप के अंडर में, जब ट्रंप जब से प्रेसिडेंट बने हैं तब से इज़राइल के पाक्षिकता ज़्यादा कर रहे हैं किसी और प्रेसिडेंट के बनस्पत, क्योंकि सब प्रेसिडेंट का ये भूमिका रहा है कि हम पैलेस्टाइन और इसराइल की जो मामला है इसको सुलह करना चाहते हैं और इसीलिए एक तथाकथित न्यूट्रलिटी वो रखने की, दिखाने की कोशिश किया है। हकीकत में कभी न्यूट्रलिटी रही नहीं। अमेरिका के इसराइल के साथ पाक्षिकता हमेशा किया है, एक पक्षी समर्थन इसराइल को दिया है, पर दुनिया के सामने और अरब दुनिया के सामने एक तथाकथित न्यूट्रलिटी का एक पोज उनका रहा करता था, नकाब था।
तो अब उन्होंने नकाब को हटा के कहा कि हम सरासर इसराइल के साथ हैं और पैलेस्टीन का या सीरिया हो उससे हमारी कोई मतलब नहीं है, ना कि अंतर्राष्ट्रीय कानून का कोई मतलब है। इस वक्त करने का मतलब ये है कि अभी इसराइल चुनाव के दौर पे है और उस चुनाव में नेतन्याहू की जो पार्टी है और उनकी जो कोalition है उनकी हालत काफ़ी ख़राब है, क्योंकि नेतन्याहू के ख़िलाफ़ करप्शन के चार्जेस है और उनके ख़िलाफ़ क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स भी शुरू होने का संभावना है। <clears throat> तो इसीलिए इस इलेक्शन नेतन्याहू की सिर्फ राजनीतिक जीवन ही नहीं बल्कि उनकी व्यक्तिगत जीवन में भी एक बहुत बड़ा अहमियत रखती है। इसीलिए ट्रम्प नेतन्याहू नेतन्याहू को इलेक्शन इसराइल के इलेक्शन में समर्थन करके उनको जिताना चाहते हैं, जबकि नेतन्याहू की पार्टी क्योंकि इस वक्त कमज़ोर है, नेतन्याहू इन सब चीज़ों में करप्शन के मामलों में फंस चुके हैं, इसीलिए एकदम फार राइट एक पार्टी जो है उनके जो कोalition है उसमें है, जो कि जिसको नात्सी पार्टी के साथ तुलना की जाती है। तो यहूदी नात्सी संगठनों के साथ इस वक्त जो एक्सट्रीम राइट वाले हैं उनके साथ नेतन्याहू की सांठगांठ इस वक्त ओपन है। और इसीलिए अमेरिका की जो लिबरल ओपिनियन है जो कि इसराइल का साथ रहा है वो भी इस बात पे नेतन्याहू के साथ नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि एक क्या कहेंगे, ट्रंप ने नेतन्याहू पर एक बहुत बड़ा ठप्पा लगा के कह रहे हैं अमेरिका नेतन्याहू का सपोर्ट कर रहा है, जो कि एक इजरायली चुनाव में कोई प्रेसिडेंट इस तरह पहले ना किया है ना शायद करना चाहिए। पर ट्रंप और नेतन्याहू जैसे लोगों पे क्या करना चाहिए या नहीं, क्या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे क्या कानून होना चाहिए, उस ये सब तो खैर लागू नहीं होता। तो इसीलिए शायद कहना बेकार है क्या जायज़ है क्या नाजायज़ है इस वक्त ट्रंप और नेतन्याहू जैसे नेताओं को देखते हुए।
तो जो गोलन heights का मिलिट्री इम्पोर्टेंस है, क्या उसका भी कुछ लेना देना है इस बात को अभी उठाने के पीछे?
इस वक्त ही गोलन heights का अहमियत इसराइल के लिए तीन तरह के अहमियत उनके पास उनके लिए है। एक तो जो आपने कहा सरासर मिलिट्री, क्योंकि ऊपर है, हाइट्स है, तो इसीलिए उस इलाके में आप अगर कब्ज़ा करोगे तो उस इलाके से दूसरे क्षेत्रों पर निगाह रख सकते हो और उस पर बमबारी करना भी आसान है, जो कि इसराइल करता है। तो निगरानी रखना, बमबारी करना, दोनों चीज़ गोलन heights के लिए थोड़ा इसराइल के लिए आसान हो जाता। तो एक तो ये है।
अगर सीरिया को उसको कब्जा करना है तो उनको चढ़ के करना पड़ेगा, वो भी एक मिलिट्रीली एक दिक्कत की बात है। पर मैं नहीं समझता हूँ कि इसका सिर्फ सामरिक अहमियत ही है, इसके साथ दो और चीज़ जुड़ी हुई है। एक तो जिसको जियो स्ट्रेटेजिक कह सकते, सिर्फ मिलिट्री नहीं, जियो स्ट्रेटेजिक जो और भी चीज़ों को देखते हुए है, तो इन देशों में ख़ास तौर से लेबनान हो, जॉर्डन हो, इसराइल हो, वेस्ट बैंक हो, पानी की ज़रूरत है। और पानी एक बहुत अहम रिसोर्स इन सब के लिए है, ख़ास तौर से इसराइल का, क्योंकि जो वेस्ट बैंक है उसमें पानी का स्रोत ज़्यादा है, पानी का एक्वेफर्स भी ज़्यादा है, पानी भी जो भूतल जो पानी होता है वो भी वेस्ट बैंक में ज़्यादा है, इसराइल में नहीं है। तो इसीलिए गोलन heights जॉर्डन रिवर को पानी देता है। और जो ये जिसको कैचमेंट एरिया बोलते हैं, जहाँ से पानी नदी के अंदर जाता है, जॉर्डन रिवर गोलन heights के नीचे से जा, जाती है, तो वो वहाँ की पानी गोलन heights की एक बहुत बड़ा हिस्सा जो आता है वो जॉर्डन रिवर में जाता है। और जॉर्डन रिवर और इसराइल के लिए करीब 25 से 30 प्रतिशत जो पानी है वो गोलन हाइट से आता है। तो एक दूसरी अहमियत है, आज मैंने जो कहा एक जियो स्ट्रेटेजिक अहमियत रखती है पानी। तीसरी चीज़ है कि जोलान में इस वक्त तेल का भी संपदा मिल चुका है, तो वो ड्रिलिंग हुई है, जो कंपनी ड्रिल कर रही थी जोलान में, उसमें अमेरिका के बहुत बड़े बड़े फिगर्स, डिक चेनी जैसे फिगर्स भी उस पर शामिल है। तो ये एक जो जोलान का एक इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस भी है, उसके तिल, ते, तेल खनिज संपदा जिसे कह सकते हैं, वो भी जोलान के अंदर है और वो भी एक इकोनॉमिक रिसोर्स जो इसराइल कब्जा करना चाहता है।
और आपने israel palestine का बात किया था इससे पहले, तो यूएस ने उसमें भी दखलंदाजी करने की कोशिश करी है हाल ही में अपना एम्बेसी शिफ्ट करके, तो उस पे क्या असर पड़ेगा ये गोलन heights के मुद्दे का?
मेरे ख्याल से वो जो जेरूसलम की बात करके जो, जो ट्रम्प कह रहे हैं वो साफ है, कह रहे हैं कि जेरूसलम अब जो है विवादास्पद नहीं है, ये पैलेस्टाइन का वेस्ट बैंक का इंडिपेंडेंट टू स्टेट सोल्यूशन का कैपिटल पैलेस्टाइन के लिए नहीं बनेगी, वो सिर्फ इसराइल के पास ही रहेगी। तो जेरूसलम तीनों धर्म के लिए अहमियत रखती है, क्रिश्चियन, जू और इस्लाम, तीनों के लिए। और जेरूसलम का इस तरह से एक पाक्षिक जूइश हाथ पे दे देना, इसराइल के हाथ पे दे देना, ये सिर्फ पैलेस्टाइन के लिए नहीं बल्कि पूरी अरब दुनिया के लिए, बल्कि बाहर की इस्लामिक दुनिया के लिए भी एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल सवाल वो खड़े कर खड़े कर रहे हैं।
पर इससे साफ है कि यूनाइटेड स्टेट्स या ट्रंप एक घोषणा कर रहे हैं कि टू स्टेट सोल्यूशन जिसको कहा जाता है कि वेस्ट बैंक पैलेस्टाइन हो का हिस्सा, पैलेस्टाइन राष्ट्र वहाँ वेस्ट बैंक पे निर्माण की जाएगी, वो इसराइल वहाँ से ऑक्यूपेशन हटा लेंगे और जेरूसलम हो या ना हो, एक वहाँ पर एक कैपिटल जेरूसलम के पास बनेगा। ये जो बातें हैं ये सब ख़त्म है और वेस्ट बैंक इस वक्त इसराइल का हिस्सा है और जोलान भी इसराइल का हिस्सा है। 67 की जो ऑक्यूपाइड टेरिटरीज है, ये अमेरिका प्रेसिडेंट ट्रंप ये घोषणा कर रहे हैं ये इसराइल के अभिन्न अंग है, तो आप दो स्टेट सोल्यूशन को भूल जाइए। इसका मतलब ये है कि Israel as a Jewish state, जो कि हम एक समझते हैं कि इक्कीसवीं सदी सदी में कोई भी राष्ट्र, चाहे इसराइल हो, चाहे इंडिया हो, भारतवर्ष हो, चाहे पाकिस्तान हो, अगर कोई भी राष्ट्र कहेगा कि धर्म के आधार पे हम राष्ट्र को निर्माण करना चाहता है, एक अपार्थाइड स्टेट की तरफ जा रहा है जिसपे गैर बराबरी उस देश के अंदर एकदम साबित हो जाएगा है। और ये एक ये जो अभी घोष घोषणा कर रहे हैं ट्रम्प, इसका मतलब एक वन स्टेट सोल्यूशन इसराइल जो कि एक अपार्थाइड स्टेट बन के रह जाएगा, जो कि गैर बराबरी के आधार पे राष्ट्र निर्माण होगा, ये इस चीज़ को एक्सेप्ट कर रहे हैं, स्वीकृति दे रहे हैं और उसके पीछे मोहर लगाने के लिए तैयार है। ये इसका निष्कर्ष निकल के आता है।
धन्यवाद प्रबीर, आज हमसे इस बात पे चर्चा करने का और NewsClick देखने के लिए आपका शुक्रिया।